हाय गुड मॉर्निंग सत श्री अकाल, आदाब, नमस्कार, वनकम एंड जय हिंद दोस्तों। आज टॉपिक हालाँकि मैं पहले भी बना चुका हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि शायद इस टॉपिक को दोबारा से बताने की ज़रूरत है और बहुत थोड़ा और डिटेल में बताने की ज़रूरत है। मैं बात कर रहा हूँ आज किडनी फेलियर की, किडनी का ख़राब हो जाना, गुर्दों का ख़राब हो जाना, क्या लक्षण होते हैं जिससे कि हम शुरुआती फेज़ में इसको पहचान लें। हालाँकि ज़्यादातर लक्षण सिम्टम तब आते हैं जब किडनी की शुरुआत की स्टेज निकल चुकी होती है। स्टेज थ्री, स्टेज फोर में जाके पता चलता है कि हाँ भाई ये किडनी ख़राब हो चुकी है। इसीलिए बोलते हैं कि रूटीन टेस्ट, रूटीन चेकअप ज़रूरी होते हैं कि आप उसको स्टेज वन, स्टेज टू में पकड़ लें तो वहाँ पे ही उसको प्रिवेंशन के लिए जो अपना लाइफस्टाइल चेंज करना या दवाइयाँ हैं उसके सहारे आपके कुछ साल आराम से निकल जाते हैं, कई बार काफ़ी साल निकल जाते हैं, लेकिन हमें पता ही नहीं होता। और हम, हमें लक्षण तब आते हैं जब बहुत आ, मामला आगे बढ़ चुका होता है और तब तक हम पेन किलर भी खा रहे होते हैं, गलत दवाइयाँ भी खा रहे होते हैं, गलत एंटीबायोटिक भी खा रहे होते हैं, लाइफस्टाइल भी ठीक नहीं करते, दारू भी पी रहे हैं, सुट्टे भी मार रहे हैं, तो उससे क्या है कि वो प्रॉब्लम और बढ़ जाती है। इसीलिए जल्दी पकड़ना बहुत ज़रूरी है। लेकिन फिर भी आज आपको मैं बताऊंगा कि वार्निंग साइन क्या-क्या हो सकते हैं किडनी के ख़राब होने के। आ, सबसे पहला साइन है कि हर समय थकान लग बने रहना, हर समय आपको लगता है बदन टूट रहा है, है ना। तो ये क्योंकि किडनी आपके जो टॉक्सिन है वो बॉडी से निकाल नहीं पा रही है, तो जिसकी वजह से टॉक्सिन की वजह से वो जो बॉडी में होता है वो इतनी थकान होती है कि आप हर समय थका थका सा महसूस करते हैं। दूसरा, कोल्ड फील करना, स्पेशली रात को या दिन में भी, कि आपको बहुत ठंड लग रही है जबकि आपके साथ वालों को उतनी ठंड नहीं लगती है, तो ये भी एक रीज़न है। और ये होता है क्योंकि किडनी ख़राब होने पे एनीमिया हो जाता है, खून की कमी हो जाती है, जिसकी वजह से आपको इस तरह की फीलिंग आती है कि आपको हर समय ठंड लगती है। सांस का फूलना, सांस के फूलने के दो कारण होते हैं, चलने में सांस फूलना या बैठे-बैठे सांस फूलना, या रात को लेटते लेटते हैं तो तब ज़्यादा सांस फूलती है, क्योंकि एक तो खून की कमी हो जाती है, दूसरा बॉडी में से क्योंकि पानी निकल नहीं पाता तो पानी इकट्ठा हो जाता है, और जैसे ही आप लेटते हैं या सोते हैं तो सांस फूलना ज़्यादा शुरू हो जाता है क्योंकि पानी ऊपर लंग्स में आ जाता है। तो शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, सांस का फूलना भी किडनी की एक निशानी हो सकता है। और उसके अलावा चक्कर आना, वीकनेस आना, ये भी आ, हर समय ऐसा लगता है कहीं गिर ना जाएं, तो ये भी एनीमिया की वजह से ऐसा हो सकता है। और एनीमिया की वजह से ही ब्रेन फॉगिंग भी हो सकती है, यानी कि आपको कुछ अब याददाश्त नहीं, याद नहीं रहता या चीज़ों को कंसंट्रेट करने में बहुत प्रॉब्लम होती है, तो ब्रेन फॉगिंग भी हो सकती है।
इचिंग, क्योंकि बॉडी के अंदर इतना यूरिया बढ़ जाता है, इतने टॉक्सिन बढ़ जाते हैं कि आपको स्किन में जगह जगह इचिंग होनी शुरू हो जाती है। तो खुजली अगर बार बार हो रही है तो एक बार अपने किडनी टेस्ट करा के ज़रूर देख लेना। हाथ पैरों में सूजन का आ जाना, जी हाँ, हाथ पैरों में सूजन का आ जाना एक तो एनीमिया की खून की कमी की वजह से भी हो सकता है, दूसरा प्रोटीन बॉडी में से निकल जाती है हाइपोप्रोटीनीमिया की वजह से भी हो सकता है, तीसरा पानी इकट्ठा हो जाता है क्योंकि बॉडी किडनी काम नहीं कर रही है, बॉडी में से पानी को निकाल नहीं पा रही है, तो उसकी वजह से भी सूजन आ जाती है हाथ और पैरों में। फेस पे भी पफीनेस आ सकती है, आंखों के चारों तरफ भी सूजन आ जाती है, आंखें बंद सी हो जाती हैं, बंदा चिंकी टाइप, चिंकी तो नहीं बोलूँगा, चाइनीज़ लुक देने लग, लगता है। मजाक अपनी जगह है, लेकिन किडनी की बीमारी एक ऐसी है कि जो इंसान की शक्ल तो क्या, उसको हर तरफ से दिल और दिमाग सब कुछ ख़राब हो जाता है, पैसा ही नहीं बचता भाई, इतनी महंगी बीमारी है। तो सूजन आ जाना, फेस पे सूजन आ जाना, पफीनेस नज़र आना, और एक मेटेलिक टेस्ट का होना, क्योंकि यूरिया इतना बढ़ जाता है कि आपको हमेशा मुंह में ऐसा स्वाद आता है अजीब सा, है ना, कड़वा सा स्वाद किसी चीज़ का। अब ये कंप्लेन होती है किसी भी चीज़ का स्वाद नहीं आता, कोई टेस्ट नहीं आता है। और फाउल स्मेलिंग, अमोनिया बढ़ने से आपको अमोनिया की स्मेल मुंह में से आनी शुरू हो जाती है, तो लोग कंप्लेन करते हैं कि इनके मुंह से बद्दी गंदी स्मेल आती है। वजन कम हो जाता है, भूख ख़त्म हो जाती है। तो भूख इसलिए कम हो जाती है कि यूरिया बढ़ जाता है तो भूख ख़त्म हो जाती है, और वजन भी कई लोगों का कम होना शुरू हो जाता है। तो वेट लॉस जब भी हो तो अपने सारे टेस्ट कराएं, कोई एक टेस्ट नहीं होता है, काफ़ी पूरी बॉडी के टेस्ट करा के देखें। उसके अलावा नोजिया होना, वॉमिटिंग होना, पेट में दर्द होना, ये लक्षण भी जो गैस्ट्रिक प्रॉब्लम है, ये लक्षण भी हो सकते हैं। जैसे जैसे यूरिया क्रेटिनिन बढ़ता है इंसान की भूख ख़त्म हो जाती है और नोजिया फील होता है, हर समय खाने का मन नहीं करता है, हमेशा लगता है उल्टी आ जाएगी, इस तरह का। और पेशाब की फ्रीक्वेंसी का बढ़ जाना, बार बार पेशाब जाना, स्पेशली रात को उठ उठ के दो दो तीन तीन बार, पहले नहीं जाते थे लेकिन अब रात को भी पेशाब करने जाना पड़ता है, या पेशाब करने में दिक्कत होना, उतना पेशाब नहीं आता जितना पहले आता था, या प्रेशर लगाना पड़ जाता है, ठीक है। और पेशाब फोमी आता है या फिर बबल टाइप के आते हैं उसके अंदर, है ना, क्लाउडी होता है, क्योंकि प्रोटीन निकलती है तो पेशाब फोमी या फ्रोदी किस्म का पेशाब आ सकता है। और कई बार ब्लड भी आ जाता है, ब्राउन कलर का, रेड कलर का पेशाब भी आ सकता है। हाई ब्लड प्रेशर रहना, मैं एक बार पहले वीडियो बनाया था कि तीन सिम्टम सबसे इंपॉर्टेंट हैं। एक तो फेस पे पफीनेस आ जाए, खून की कमी हो जाए और ब्लड प्रेशर हाई। ये तीन चीज़ें अगर हैं तो समझ लो किडनी में कोई पंगा हो सकता है। खून की कमी के साथ ब्लड प्रेशर हाई होना अच्छी बात नहीं है, तो इसीलिए ब्लड प्रेशर अगर हाई हो रहा है तो किडनी टेस्ट ज़रूर कराएं।
और मसल क्रैम्प्स होना, हाथ पैरों में इतना क्रैम्प्स पड़ते हैं तो ये भी एक, क्योंकि इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस हो जाता है, उसकी वजह से पैरों में क्रैम्प्स भी पड़ सकते हैं। कई बार रीनल एंगल, जहाँ पे किडनी होती है वहाँ पे दर्द होना शुरू हो जाता है, तो ये भी एक निशानी हो सकती है। और स्पेशली मैं अगर बोलूँ तो लेडीज़ में इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा कॉमन होते हैं और वो भी किडनी को ख़राब कर देते हैं, स्पेशली लेडीज़ में। आदमियों और औरतों में एक फ़र्क होता है, लेडीज़ में इन्फेक्शन बहुत कॉमन होते हैं जो किडनी ख़राब करते हैं, और आदमियों में किडनी अगर ख़राब होती है तो उसकी स्पीड बड़ी फास्ट होती है, बहुत जल्दी से भागती है किडनी ख़राब होना आदमियों में। पुअर स्लीप, नींद का ठीक से ना आ, आ पाना, और कई बार स्लीप एपनिया भी साथ में एसोसिएटेड है, है ना, सोते समय ऑक्सीजन कम हो जाती है स्पेशली मोटे लोगों में, तो ये भी देखा गया है कि स्लीप एपनिया भी एक कॉमन प्रॉब्लम है किडनी फेलियर के साथ। और अगर यूरिन टेस्ट कराते हैं तो उसमें एबनॉर्मल यूरिन टेस्ट आता है, प्रोटीन ज़्यादा हो जाती है, यूरिया क्रिएटिनिन तो बढ़ ही जाता है, फास्फोरस बढ़ जाता है और कैल्शियम कम हो जाता है। तो ये सब चीज़ें मैंने आपको सारा पहले भी बता चुका हूँ। तो कुल मिला के आज एक बार दोबारा से ये वार्निंग साइन मैंने बताए हैं, अगर ऐसा लग रहा है तो आपको अपने टेस्ट ज़रूर कराने चाहिए। और फिर भी बोलूँगा कि अपने रूटीन टेस्ट हर साल कराते रहेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। और हर पाँच साल में एक बार अल्ट्रासाउंड भी ज़रूर कराया करो और एक्सरे चेस्ट पाँच साल में एक बार तो ज़रूर होना चाहिए। Thank you very much. और प्रे करूँगा अगर आपके घर में कोई किडनी का पेशेंट है तो भगवान उसको लंबी आयु दे। मैं तो सिर्फ प्रे कर सकता हूँ, लेकिन नो डाउट एक बड़ी समस्या है, क्योंकि इलाज के नाम पे शुरू में तो दवाइयों पे काम चल जाता है, उसके बाद नहीं तो फिर ट्रांसप्लांट कराओ या फिर डायलिसिस कराओ, यही है। बाकी बाबाओं से सावधान रहें जो किडनी के नाम पे आपको ठग रहे हैं, हम परमानेंट ठीक कर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, उन बाबाओं से दूर रहो, पैसा भी जाएगा, धोखा भी मिलेगा और बर्बाद हो जाओगे। Thank you, शुक्रिया।